हमारी ज़िंदगी में एक उम्र के बाद बहुत कुछ बदल जाता है। जैसे जैसे हम उम्र के पायदान पर आगे बढ़ते हैं, हमें अपने माँ बाप की कही हुई हर वो बात सही नज़र आती है जिसे हमने कभी ध्यान से सुना भी नहीं था। धीरे धीरे हमारे लिए सूरत के नहीं बल्कि सीरत के मायने हो जाते हैं और इस तरह हम अपनी जवानी की भाग दौड़ से निकलकर ज़िंदगी के ठहराव को जीने लग जाते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का berealbesimple की एक और नई वीडियो में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अपने कल से आज बेहतर होंगे। इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना सुबह से लेके रात तक का एक रिलैक्स वाला दिन, जिस दिन मेरी बेटी अपने स्कूल के टूर पर गई थी। रिलैक्स वाला दिन भी था और थोड़ा सा बिजी दिन भी था। तो आइए देखते हैं कि किस तरह से मैंने रिलैक्स किया और किस तरह से मैं बिज़ी रही। तो सुबह सुबह से मैंने इस वीडियो को शुरू किया था और मैं नहा चुकी थी, लेकिन ये थोड़ी जो पिक्स आप देख रहे हो ये मैंने थोड़ी बाद में ली थी, पूजा मैंने तब तक नहीं की थी। नहा कर मैं सीधा किचन में चली आई थी क्योंकि मेरी बेटी को हमेशा की तरह साढ़े सात बजे ही निकलना था और उसका ट्रिप नोएडा जाने वाला था। हालांकि lunch वगैरह की सारी व्यवस्था स्कूल की तरफ से थी, लेकिन फिर भी उन्हें अपनी तरफ से कुछ स्नैक्स लेके जाने थे, तो उसी की तैयारी मैं यहाँ पे कर रही हूँ और मैं उसके लिए एक सुपर healthy सा sandwich बनाने वाली हूँ जिसकी रेसिपी मैंने पहले भी शेयर की है। मैं उस वीडियो का लिंक दूंगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और ऊपर आई बटन में भी। आप चाहो तो वो रेसिपी भी देख सकते हो, नहीं तो ये रेसिपी तो आप देख ही रहे हो। यहाँ पर मैंने ब्रेड्स लिए हैं और चुकंदर है जिसको मैं बारीक वाले कद्दूकस से घिस रही हूँ, साथ ही पनीर है, आलू है उबले हुए और टमाटर है जिनके अंदर के बीज मैंने निकाल दिए हैं। तो चुकंदर को मैंने अच्छे से घिस लिया है बारीक वाले कद्दूकस से, पनीर को अच्छे से मैश कर लिया है मैंने। आप चाहो तो पनीर को भी कद्दूकस कर सकते हो। और जो टमाटर हैं उनको मैं बिल्कुल बारीक बारीक चाकू से कट करूंगी, क्योंकि अगर मैंने उसको चॉपर से चॉप किया तो फिर वो पेस्ट टाइप बन जाएगा और उससे हमारे sandwich थोड़े गीले हो जाएंगे। तो फिलिंग में मैंने खूब सारा हरा धनिया डाला है। अगर आपके पास पालक हो तो बारीक बारीक काट के आप पालक भी डाल सकते हो। और टमाटर को इस तरह से मैंने बिल्कुल बारीक बारीक कर लिया और ये वाला बैटर मुझे इस प्लेट में लग रहा था कि नहीं हो पाएगा, तो इसलिए मैंने थोड़े बड़े बाउल में उसको ट्रांसफ़र किया है। अच्छा, ब्रेड के जो किनारे हैं उनको मैं हल्का हल्का सा कट कर रही हूँ, क्योंकि अगर किनारे कट नहीं करते हैं ना तो फिर वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं। अब मैंने तवे पर सिंपल मक्खन लगाया है और अभी फ़िलहाल मैं ब्रेड को बस ऐसे ही सिंपल सेक रही हूँ। बिल्कुल धीमी आंच पे आपको सेकने हैं, नहीं तो ब्रेड आपके जल जाएंगे।
अब सेक क्यों रही हूँ, क्योंकि अगर मैं नहीं सेकूंगी ना तो फिर दूसरी तरफ से ना वो ब्रेड बिल्कुल सौगी से हो जाएंगे। मेरा मकसद है उनको हल्के से करारे करना। तो यहाँ पे इस मिक्सचर में मैंने ये उबले हुए मटर भी मिला लिए हैं, जिनको मैंने हल्का सा मैश कर लिया था। और इसमें मैं मिला रही हूँ ये, अ, जो पिज़्ज़ा सीजनिंग होती हैं, चिली फ्लेक्स, ये सब है मेरे पास, तो ये मैं मिला रही हूँ। और बस इसमें नमक जाएगा, बहुत ज़्यादा मसाले मैं इसमें नहीं मिलाने वाली हूँ। साथ ही मैं इसमें थोड़ी सी मेयोनीज़ मिला रही हूँ। पहले जो मैंने रेसिपी शेयर की थी उसमें भी मैंने मिलाई थी। आप चाहो तो यहाँ पर मेयोनीज़ की जगह हंग कर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपके पास हो। तो यहाँ अच्छे से हमारा ये मिक्सचर तैयार हो गया और देखिए बीटरूट की वजह से ना उसका कलर बिल्कुल पिंक हो गया है। तो ये जो हमारे ब्रेड्स हमने मक्खन में हल्के से सेके थे, अच्छे से इनके ऊपर कुरकुरापन आ गया है। इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ ये पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, ये मेरी बेटी को बहुत पसंद है। आप चाहो तो हरी चटनी लगा सकते हो या सिंपल जो टमाटो सॉस होता है आप वो लगा सकते हो, या सिंपल मेयोनीज़ भी लगा सकते हो, या फिर जो भी सॉस आपके बच्चे पसंद करते हैं आप वो लगाइए। मेरी बेटी को ये सॉस पसंद है, पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, तो मैंने यही लगाया। इसके बाद मैंने अच्छे से फिलिंग रख दी है इन सब के ऊपर और इनको मतलब चम्मच से अच्छे से फैल नहीं रही थी तो इसलिए मैंने इनको अच्छे से हाथ से फैलाया है ताकि फिलिंग ब्रेड के कोने-कोने तक फैल जाए। ऐसा ना हो कि बस बीच में ही फिलिंग है और कोने उसके खाली रह जाएं। अब इन चारों ही ब्रेड्स को दूसरे ब्रेड से कवर करके और उस पर भी हल्का सा मक्खन लगा के मैं उनको दोनों तरफ से सेकूंगी। तो ब्रेड्स को मैंने पहले इसीलिए हल्का सा कुरकुरा किया था क्योंकि जब हम फिलिंग रख देंगे तो फिर अंदर की तरफ से तो वो सिक नहीं पाएंगे ना, इसीलिए पहले मैंने ब्रेड को दोनों तरफ से हल्का सा कुरकुरा करके सेका और फिर फिलिंग रख के दोबारा से उनको हल्की गैस पे मैं सेक रही हूँ। इस दौरान आप गैस बिल्कुल धीमी रखिएगा, नहीं तो ब्रेड्स आपके जल जाएंगे और बिल्कुल भी स्वाद नहीं आएगा। हल्का हल्का सा दोनों तरफ मैं मक्खन लगा रही हूँ, आप चाहो तो देसी घी भी लगा सकते हो। और मैंने पूछा था वानी से कि वो कितने स्लाइस मतलब ब्रेड के ये sandwich लेके जाएगी, तो उसने बोला था कि सात आठ बना दो, लेकिन इतना बड़ा टिफ़िन नहीं है, तो फिर मैंने उसके लिए टोटल पाँच sandwich बनाए थे, वो लेके गई थी। हालांकि उसमें से एक वो बचा के ले आई थी वापस। तो ये टोटल पाँच sandwich बने हैं वानी के लिए। उसके बाद फिर मैंने अपने लिए भी बनाए थे, लेकिन फ़िलहाल पहले उसका टिफ़िन पैक कर लेते हैं। तो टिफ़िन मैं अच्छे से उसका पैक कर रही हूँ। ये बटर पेपर मैंने इसमें लगाया है और जब मैं इसको रख रही थी ना sandwich को टिफ़िन में, तो ये बटर पेपर अच्छे से मतलब पूरे sandwich को कवर नहीं कर रहा था, तो इसलिए मैंने इसके ऊपर फिर अलग से बटर पेपर लगाया है, तब जाके ये टिफ़िन बंद हुआ है। क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है कि कुछ लोग अपने बच्चों का टिफ़िन पैक करते हैं और बस टिफ़िन में डायरेक्ट ही चीज़ों को रख देते हैं, sandwich हो पराठा हो, तो वो हल्का सा नीचे से गल जाता है। तो आप जो भी लगाओ टिफ़िन में, चाहे नैपकिन आप लगा रहे हो कपड़े का, चाहे बटर पेपर आप लगा रहे हो, अच्छे से लगाइए ताकि जो भी खाना आप दे रहे हो वो गले नहीं। अच्छा, यहाँ पे वानी को मैं दे रही हूँ पीने के लिए रूह अफ़ज़ा, हल्का सा दूध में रूह अफ़ज़ा मिलाया है मैंने और थोड़ी सी इसमें मैंने मिश्री मिलाई है जो मैं पीस के रखती हूँ, खड़ी मिश्री। बहुत ज़्यादा गर्मी है इसलिए कुछ खाया नहीं उसने, बस ये रूह अफ़ज़ा ही वो पी के जाने वाली है। उसको अच्छा लगता है इस तरह से दूध में मिला के अगर ठंडा ठंडा रूह अफ़ज़ा मैं उसको दे दूँ। तो मैंने बोला भी था कि बेटा कुछ खा जाओ, लेकिन फिर उसने कुछ भी नहीं खाया, बस ये रूह अफ़ज़ा ही उसने पिया था। शायद टूर पे जाने की एक्साइटमेंट थी इसीलिए उसने कुछ नहीं खाया। अच्छा, यहाँ पे वानी अपनी जो रजिस्टर में उसने लिखा हुआ था ना सब कुछ सामान कि क्या-क्या उसको टूर पे लेके जाना है, वो दोबारा से उसको रीचेक कर रही थी। ये हम सभी की आदत है, मेरे हस्बैंड भी ऐसा करते हैं, मैं भी करती हूँ, मेरे बच्चे भी करते हैं इस तरह से कि जब भी उन्हें कहीं जाना है और कुछ सामान लेके जाना है साथ में, तो हमेशा एक नोट वो बना लेते हैं और फिर उसके हिसाब से देखते हैं कि सारी चीज़ें रख ली हैं या नहीं। तो अभी मैंने उसका टावल उसको दिया है, एक्चुअली उसका टावल हल्का सा फट गया था तो उसको मैंने अभी बस जस्ट अभी सील के और उसके हाथ में पकड़ाया है। और आज वो अपनी रिक्शा से नहीं जा रही है, मेरा बेटा आज घर पे ही है और हस्बैंड है नहीं, तो गाड़ी इसलिए घर पे ही है, तो इसलिए वो गाड़ी से उसको छोड़ने जा रहा है। तो बस अभी वानी निकलेगी और उसके बाद मैं करूँगी पूजा, क्योंकि नहा तो मैं चुकी हूँ सुबह, साफ़ सफाई भी सारी हो चुकी है, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है कि आप सुबह पाँच बजे के बाद सो ही नहीं सकते हो। तो ये है मेरा पूजा के बाद वाला लुक जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं हमेशा अपनी पिक्स खींचने की कोशिश ज़रूर करती हूँ इस टाइम पे। और पूजा करने के बाद मुझे लग रही थी चाय की बड़ी, मतलब जिसको कहते हैं ना एक हुड़क हो जाती है चाय की, तो चाय मैंने बनने के लिए रख दी थी, वो धीरे-धीरे पक रही है। और मेरा बेटा जो वानी को छोड़ने के लिए गया था ना, वापसी में ये वाले बिस्किट लेके आया है। ये मुझे बहुत पसंद है, नमकीन बिस्किट हैं ये, क्योंकि मीठे बिस्किट मुझसे खाए नहीं जाते। मैं मीठे बिस्किट कभी भी नहीं खाती हूँ, हमेशा मैं नमकीन बिस्किट ही खाती हूँ। और अभी टाइम हो गया है पौने आठ, तो अभी तक देखिए वानी का lunch बन चुका है, पूजा हो चुकी है, सुबह की साफ़ सफाई हो चुकी है और थोड़ा बहुत घर भी मैंने समेट दिया है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत समेट दिया है। ये ढेर सारे कपड़े हैं जो फोल्ड किए हुए रखे हैं एक दिन पहले के, ये भी मुझे समेटने हैं। तो मेरे बेटे को भी जल्दी निकलना था, तो इसलिए करीब सवा आठ बजे के आसपास वो भी निकल गया था। और उसने lunch में आज कुछ भी नहीं खाया, बस वो दही में चीनी डाल के खा के गया है। बोल रहा था कि आज बिल्कुल भी भूख नहीं है। हो सकता है sandwich बनने की वजह से उसको भूख ना लगी हो, क्योंकि उसको sandwich पसंद नहीं आते। और ये हमेशा की तरह मैं खड़ी हूँ गेट पे और वो वापस लौट कर मुझे बाय ज़रूर करता है। तो अब बस उसको भी भेजा कॉलेज के लिए, अब मैं आई हूँ अंदर और अब मैं भी अपना नाश्ता करूँगी। और ये देखिए जो सिलाई मशीन मैंने सुबह बोला ना, वानी का टावल हल्का सा फट गया था तो सील के मैंने दिया है, तो सिलाई मशीन अभी मैंने यहीं पे छोड़ दी है। पहले मैं अपना नाश्ता कर लेती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़बरदस्त वाली भूख लगी हुई है। और मैंने अपने लिए दो sandwich बनाए हैं और ये देखिए अपने लिए जब मैंने sandwich बनाए ना तो मैंने इनके किनारे कट नहीं किए, लेकिन खैर अच्छे बने थे बहुत, मतलब होता है ना हम माओ का कि बच्चों को तो अच्छे से बना के दे देते हैं, लेकिन अपने लिए बनाते वक्त हम शायद थोड़ी सी कंजूसी कर जाते हैं। तो यहाँ पे दो sandwich मैंने बनाए थे और उनके चार टुकड़े किए थे, लेकिन मैं खा तीन ही पाई थी क्योंकि ये sandwich बहुत ज़्यादा फिलिंग हो जाते हैं, मतलब बहुत जल्दी आपका पेट भर जाता है इससे। और अब यहाँ पर है पूरी तरह से फैला हुआ हमारा स्टोर रूम, जिसको आज मुझे क्लीन करना था। और मतलब ये समझिए कि पिछले करीब पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं मैं इसको सोच रही थी आज क्लीन करूं, आज क्लीन करूं, लेकिन गर्मी इतनी ज़्यादा है कि मेरी हिम्मत ही नहीं पड़ रही थी। लेकिन आज तो मैंने किसी भी तरह से हिम्मत की, क्योंकि बच्चे भी नहीं हैं दोनों घर पे, हस्बैंड भी नहीं है, तो कुछ ना कुछ काम तो मुझे फैलाना ही था। तो सबसे पहले सारा सामान मैंने बाहर निकाला है, अच्छे से साफ़ किया है सब कुछ, और उसके बाद जो चीज़ जहाँ की थी वहाँ पे मैंने रख दी। गंदा यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा था, बस चीज़ें रखी नहीं थी अच्छी तरीके से। और जब चीज़ें उल्टी सीधी तरीके से रखी होती है ना, तो वो देखने में गंदी ही लगती हैं, चाहे वो कितनी भी साफ़ सुथरी रखी हों। तो आज फ़िलहाल ये एक बहुत बड़ा टास्क था मेरा, कंप्लीट हो गया। हालांकि गर्मी में बुरी हालत हो गई थी, यहाँ पे इतना ज़बरदस्त पसीना आ रहा था कि पूछिए मत, मतलब पता भी नहीं चल रहा था कि मैं सुबह नहाई भी हूँ। और ये सब सामान यहाँ से निकला है, कुछ कार्डबोर्ड के डब्बे निकले हैं, और ये पॉलीथीन में आप देख रहे हो, सफ़ेद पॉलीथीन में बड़े से में कुछ डिस्कार्डेड आइटम हैं जो मुझे फेंकने हैं। और मतलब जो भी एक्स्ट्रा यहाँ से सामान था ना, वो सब मैंने निकाल दिया है फ़िलहाल, और हमारा स्टोर रूम हो गया है बिल्कुल चकाचक।
तो अभी नाश्ता करने के बाद ये है मेरा काम जो मैंने किया है। अलमारी में से कुछ कपड़े निकालने हैं, हर बार ही निकलते हैं जब भी मैं अलमारी समेटती हूँ। तो ये जाएंगे ऊपर बेड में। और बेडशीट मैंने कल चेंज की थी, ये एक्चुअली डबल बेड की बेडशीट है, लेकिन ये अच्छे से इस पर आ जाती है चारों तरफ से टक इन करके, तो इसलिए मैंने यही बिछा दी है इस पर, कल बिछाई थी। और ये जो कवर निकले थे ना अलमारी में से जो मैंने निकाले थे, और अलमारी में मैंने रेड वाले रखे थे, वीडियो में शेयर भी किया था आप लोगों के साथ, तो इनमें से एक तो फट गया है, लेकिन दो मतलब अभी भी ठीक ठाक हालत में हैं, तो इनको मैं ऊपर बेड में ले जाके रखूँगी, जो भी छोटा मोटा इसमें रखना होगा वो रखूँगी मैं। और अलमारियाँ मैं दिखा देती हूँ आपको, ये देखिए। वैसे तो मैं बहुत बार शेयर करती हूँ, लेकिन क्या करूँ, हर बार हर हफ्ते का ये काम मेरा होता ही है। तो ये मैंने पूरी समेटी है और आपको खाली खाली लग रही होगी अलमारी, क्योंकि मैंने इसमें से आज बहुत सारे कपड़े हटाए हैं कि जो बिल्कुल एक्स्ट्रा कपड़े हैं नहीं पहनने हैं किसी को, और वो बे मतलब बिना वजह अलमारी में रखे हुए हैं, उन पे धूल चढ़ रही है, तो उसको मैंने हटा दिया है। बेटे के सारे जितने भी प्रेस के कपड़े हैं वो मैंने उसके बैग में ही रख दिए हैं, वो जो रेड वाले बैग मैंने मंगाए थे। और नीचे तक पूरी अच्छे से ये अलमारी अरेंज हो गई है।
और ये सब मैंने कर दिया, साथ ही स्टोर रूम आज साफ़ हो गया। स्टोर रूम की बड़ी दिक्कत थी भाई। और ये जाएँगे ऊपर। ऊपर क्यों जाएँगे? क्योंकि जो ऊपर का बेड है, जो नया बेड मैंने दिखाया था, वो अभी तक मैंने अरेंज नहीं किया है। और एक ये गिफ्ट है, एक्चुअली मेरे बेटे को मिला है ये। मैं इसको दिखाती हूँ खोल के आपको। तो ये है एक, क्या कहना चाहिए, सेंट डिफ्यूज़र लिखा हुआ है इस पर इस तरह से जैसे इसमें पानी डाल के या कुछ एसेंशियल ऑयल वगैरह डाल के ये आया भी है इसके साथ में। और ये उसका बर्थडे गिफ्ट है जो उसको <laughs> करीब एक महीने बाद मिला है। उसके किसी फ्रेंड ने दिया था उसको। तो आज सुबह ही वो अपने बैग में से निकाल के गया, जब कॉलेज गया ना, उसके बैग में ही रखा था ये। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा और मेरा बहुत दिनों से मन भी था इसको ख़रीदने का, लेकिन मैंने लिया नहीं था और देखो ये आ गया मेरे पास। तो अब मैं इसको इस्तेमाल करूँगी जब तो आप लोगों को बताऊँगी। तो ये ऐसा गिफ्ट है कि मिला तो बेटे को है, लेकिन काम मेरे आएगा ये। और फिलहाल घर बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया हमारा, अच्छे से मैंने सब अरेंज कर दिया है। सारे कपड़े जो भी बहुत ज़्यादा फैले हुए थे उन्हें अरेंज किया है, क्योंकि कपड़े बहुत ज़्यादा हो रहे हैं और गर्मी की तो आप पूछो मत। और ये सब जाएँगे ऊपर, अभी नहीं, इनको शाम को लेके जाऊंगी मैं। और रसोई की हालत दिखा देती हूँ मैं आपको। रसोई भी बिल्कुल साफ़ सुथरी मैंने कर दी है। और जो sandwich बनाए थे ना सुबह एक्स्ट्रा बचे थे, वही मैंने खा लिए थे। और ये जो ब्रेड के किनारे बचे हैं या एक दो ब्रेड नीचे बच जाता है, पहले तो मैंने सोचा था कि इसका कुछ बना लूँगी, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, जो डॉगी आते हैं ना उनके लिए रख दिया मैंने, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पे ये आलू बचे हैं चार, सुबह मैंने बॉईल किए थे, थोड़े से ही बॉईल किए थे बस, तो दो या था तीन आलू तो sandwich में इस्तेमाल हो गए, बाकी ये बचे हुए हैं इनको मैं फ्रिज में रखूँगी। केले आए थे, सुबह ही लिए थे मैंने, सुबह यहाँ पे आते हैं फल बेचने वाले, सुबह जल्दी आ जाते हैं, मतलब सात बजे के आसपास, तो केले मैंने ले लिए थे। और ये सब्जी भी मैंने सुबह ही ली थी। टमाटर रात आए थे, कल रात मेरे बेटे ने ला के दिए थे, और ये सुबह मैंने धो के अच्छे से नमक वाले पानी में डाल के और ये जो नीचे वाला बर्तन है ना इसमें रखे हुए थे, लेकिन फिर मैंने बाद में इनको मतलब जो पानी था वो ड्रेन करके और इसमें रख दिए हैं। सारा पानी सूख गया है, अब ये जाएंगे फ्रिज में। बाकी किचन की पूरी cleaning हो चुकी है सुबह वाली, अभी कुछ भी काम बाकी नहीं है। मैंने अपना नाश्ता भी कर लिया था क्योंकि भूख लग रही थी, जब मेरा बेटा निकला था ना मैंने तभी कर लिया था। और फिलहाल रसोई बिल्कुल साफ सुथरी है, क्लीन, झाड़ू पोछा सब हो गया। पोछा एक्चुअली मैंने तब लगाया था जब बाद में मैंने स्टोर रूम की सफाई की थी। तो अभी मैं चलती हूँ और मैं नहा के आती हूँ क्योंकि मेरी पसीने में बुरी हालत हो रखी है अभी। आ गई मैं नहा के और सर मैंने धोया है और इतनी गर्मी है कि नहाते नहाते दोबारा से पसीना आ गया।
हालांकि सुबह नहा चुकी थी, पूजा वगैरह सब हो चुकी थी मेरी, लेकिन मुझे पता था कि मुझे आज स्टोर रूम साफ करना है तो दोबारा तो नहाना ही पड़ेगा, तो इसलिए कोई बात नहीं, अच्छा हुआ कि मैं दोबारा नहाई हूँ स्टोर रूम साफ करके। मैंने सर भी धो लिया क्योंकि सुबह मैं भूल गई थी सर धोना, मतलब याद ही नहीं रहा, जल्दी जल्दी में बस नहा ली मैं। और जब मैंने स्टोर रूम साफ किया तो इतना पसीना आया ना, क्योंकि ये पिछले एक हफ्ते से लू चल रही है बहुत ज़बरदस्त, तो गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और पसीना इतनी बुरी तरह से आ रहा था कि सारे बालों में ना चिप चिप हो गई थी। तो अच्छा हुआ कि मैं सुबह सर धोना भूल गई थी, अगर सुबह धो लेती और उसके बाद फिर मैं स्टोर रूम की सफाई करती तो वो मेरा सर फिर से गंदा हो जाता। तो कहते हैं जो होता है अच्छे के लिए होता है, तो अच्छा हुआ कि मैं सुबह सर धोना भूल गई थी। तो अभी लगभग सारा काम हो चुका है जितना मैंने आज सोचा था। स्टोर रूम की सफाई हो गई, घर बिल्कुल साफ है, अलमारी मैंने आज समेट दी। आज क्या है वो तो हर हफ्ते ही मैं समेटती हूँ और अपनी वीडियो में आपको दिखाती भी हूँ। बहुत ज़्यादा मैं शूट इसलिए नहीं करती क्योंकि फिर सब कहेंगे कि भाई cleaning cleaning अलमारी अरेंज यही शूट किए जा रहे हो। हालांकि मेरी cleaning वाली वीडियो अच्छा परफॉर्म करती हैं, लेकिन फिर भी आज मैंने शूट नहीं किया, बस दिखा दिया है आप लोगों को। और काफ़ी सारे कपड़े मैंने इसमें से निकाले, मतलब जो वो मैंने रेड वाले बैग मंगाए थे ना अलमारी में रखने के लिए, अपने बेटे के कपड़े रखती हूँ, अपने रखती हूँ उसमें, तो उसके जितने भी कपड़े थे जिन पे प्रेस होनी है, उसके नए कपड़े ज़्यादातर जो वो कॉलेज पहन के जाता है, तो वो मैंने उसके उस बैग में ही रख दिए ताकि जब भी प्रेस करनी हो मैं उसमें से ही निकालूं, प्रेस करूं। अलमारी मतलब बिना फालतू में बिल्कुल कहते हैं ना कपड़ों से भरी ना रहे, क्योंकि कपड़े इतने सारे हो रहे हैं और फिर जब कहीं जाना होता है तो कहते हैं कि हमारे पास कपड़े नहीं है। और मुझे लगता है कि लगभग सभी की प्रॉब्लम है कि घर भरा रहेगा कपड़ों से लेकिन फिर भी हमारे पास कपड़े नहीं होंगे। बच्चों की तो खैर खास तौर से है, कॉलेज जाने वालों की। और हाँ, एक और ज़रूरी काम है, आज मुझे ऊपर का जो बेड है ना हमारा, वो समेटना है, संगवाना है एक तरह से। क्यों? क्योंकि बेड आए हुए तो हो चुके हैं करीब 20-25 दिन, आ, हमने वो अरेंज भी कर दिया था ऊपर, लेकिन उस टाइम पे मैंने आप लोगों से शायद जिक्र भी किया था, वीडियो भी बनाई थी इस बात पे कि जैसे वो ऑनलाइन फ्रॉड हमारे साथ हुआ था उस टाइम पे, तो उस टाइम पे सही बताऊं दिमाग इतना स्टेबल था नहीं। और उसी दिन जिस दिन हमने बेड अरेंज किया था उसी दिन हमारे यहाँ मेहमान आए थे, मतलब सुबह में हमने बेड अरेंज किया, दोपहर में हमारे यहाँ मेहमान आने वाले थे, तो इतना टाइम था नहीं मेरे पास क्योंकि अरेंज मुझे ही करना था। तो फिर मैंने अपने बेटे से बस यही बोला था कि जो भी कपड़े हैं मैंने धो के सब ऊपर रखे हुए थे एक तरफ बेड पे, ऊनी कपड़े सब कुछ, मतलब बैग वगैरह सब धो के रखे हुए थे, वो भी मैंने वीडियो में शेयर किए थे आप लोगों के साथ। तो मैंने बस उसको ये बोला था कि मतलब जैसे भी तेरे से रखे जाते हैं तू रख दे, मैंने अपने बेटे से यही बोला था। तो खैर उसने मतलब बुरी तरह भी नहीं, अच्छी तरह भी नहीं, मतलब उसने रख दिए थे वो कपड़े उसमें, लेकिन हाँ जिस तरह से मुझे अरेंज करके रखना है, बैग में लगा के अच्छे से रखना है, वो अभी तक नहीं हो पाया है, तो वो मुझे आज करना है। लेकिन अभी फ़िलहाल मुझे अपनी दवाई लेनी है, दवाई का टाइम हो रहा है मेरा, और दवाई लेने के बाद मुझे नींद ज़रूर आएगी क्योंकि उन दवाइयों से मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है। हालांकि देखिए एलर्जी में आ, मतलब कहूँ तो एक हफ़्ते की दवाई में ही आराम बहुत मिल गया है मुझे, लेकिन अभी ये दवाई मुझे करीब दो महीने खानी पड़ेगी। उन्होंने भी बोला था कि एक हफ़्ता दवाई खा के छोड़ मत देना, नहीं तो फिर दोबारा से उभर जाएगी एलर्जी। तो फिर मुझे दो महीने तो लगभग ये खानी ही पड़ेगी दवाई। तो सुबह मैंने आज बस वही शूट किया कि जब मैंने वानी को sandwich बना के दिया था, बहुत ज़्यादा शूट नहीं किया। बस इस तरह से बातें करने का मेरा मन था आज। और अभी मैं अपनी दवाई लूँगी, अगर देखती हूँ नींद नहीं आई तो फिर मैं अभी जाके करूँगी ऊपर के कमरे की सफ़ाई मतलब बेड की जो अरेंजमेंट मुझे करनी है। और अगर मुझे नींद आ गई तो फिर मैं क्या सोच रही हूँ कि रात में जाके ऊपर की सफ़ाई करूँगी मैं मतलब बेड को अरेंज करूँगी।
अच्छा अब मैंने अपनी दवाई ले ली है और इससे पहले कि मुझे उन दवाइयों का असर हो जाए, नींद आ जाए, उससे पहले मैंने ये टमाटर फ्रिज में रखे हैं। काफ़ी सारे टमाटर थे और ये सिर्फ बीस रुपये किलो मिल गए थे, तो इसलिए मेरा बेटा दो किलो ले आया था। तो लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, अगर एक्स्ट्रा भी होंगे तो मैं चला लूँगी। और ये थोड़ी सी फिलिंग बची है sandwich की, इसको मैं रख दूँगी फ्रिज में, ये नेक्स्ट डे भी काम आ जाएगी। ऐसा नहीं है कि बस मुझे अभी इस्तेमाल करनी है ये। तो टमाटर गए सारे फ्रिज में, बाकी सारी सब्जियां भी मैंने फ्रिज में रख दी। और ये जो वेट लॉस पाउडर मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था ना, तो मैंने उसको बनाने का तरीका तो आपके साथ शेयर कर दिया था, लेकिन इसको खाना कितना है, कैसे खाना है, ये मैंने नहीं बताया था। तो अब मैं बता रही हूँ। देखिए, इसको आपको सुबह सुबह खाली पेट गुनगुने पानी से लेना है, करीब इतना, मतलब एक चम्मच, जिसको बहुत ऊपर तक नहीं भरा है लेकिन बहुत कम भी नहीं है। और इसको लेने के करीब आधा से पौने घंटे बाद तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। अब मुझे नहीं पता ये कितना असरदार होगा कितना नहीं। मेरे हस्बैंड को उनके एक फ्रेंड ने बताया था जिन्होंने काफ़ी अच्छा खासा वेट लॉस किया है, और वो कह रहे थे कि मैंने सिर्फ यही खाया है, इसी वजह से वेट लॉस हुआ है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं किया था, तो इसीलिए मैंने बनाया है। देखती हूँ हस्बैंड का कितना वेट लॉस होता है, अगर इसका कोई रिजल्ट आएगा तो वो भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो अभी फ़िलहाल इसको रख देते हैं यहाँ पे और दवाई लेके अभी मैं करूँगी थोड़ा सा रेस्ट। तो दवाई लेके मैं थोड़ी देर के लिए लेट गई थी और उसके बीच में फिर जब मैं उठी हूँ तो मैंने अपनी एडिटिंग वगैरह की है थोड़ी सी। और अब टाइम हो गया था शाम का, मैंने दिया जला दिया है शाम का, और मुझे वानी को स्कूल से लेने के लिए भी जाना है। उसके स्कूल से कॉल आई थी कि करीब साढ़े सात बजे तक बच्चे आ जाएंगे, और मैं घर से साढ़े सात के आसपास निकल भी गई थी। यहाँ पे मैं अपने इयररिंग्स वगैरह पहन रही हूँ जो मैं निकाल के रख देती हूँ, हालांकि गोल्ड के हैं लेकिन पता नहीं क्यों मुझे गर्मी में बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है, इसलिए उनको भी मैं निकाल के रख देती हूँ। और पसीनों में बुरी हालत हो रखी है, पूछिए मत। दो मिनट के लिए भी अगर पंखा बंद करना पड़ जाए ना तो जान निकल जाती है। पंखा तो पंखा, फिलहाल तो एसी भी फेल हो रखे हैं।
और अभी मैं जा रही हूँ वानी को लेने के लिए। और जैसे मैंने कहा कि टाइमिंग तो उन्होंने साढ़े सात बजे दी थी, मैं स्कूल पहुँच भी गई थी टाइम से, लेकिन करीब एक घंटा मुझे यहाँ पे खड़े रहना पड़ा, तब जाके उनकी बसेज आई हैं। एक्चुअली कह रहे थे कि ट्रैफिक जाम था इसलिए बसेस फंस गई थी। तो वानी आ गई है और तब तक राम भी कॉलेज से आ गया था। हालांकि उसका एग्ज़ाम था और उसने बोला था कि वो आठ बजे तक आएगा, लेकिन साढ़े आठ हो गए थे मैं यहीं पे खड़े खड़े, तो राम भी कॉलेज से आ गया था और एक चाबी उसके पास होती ही है, तो वो सीधा घर गया था। फिर उसने मुझे फ़ोन किया तो तब मैंने बोला कि बेटा आप गाड़ी ही लेके आ जाओ, इससे अच्छा तो। तो तब वो गाड़ी लेके आया और हम लोगों को घर लेके गया। और वापस आते हुए मैं कुछ सामान भी लेके आई हूँ। और ये है वानी की चोट, इसके पैर पे एक चोट लग गई है। स्विमिंग पूल वगैरह में ये लोग गए थे तो शायद वहीं पे हल्की सी चोट लगी है। तो यहाँ पे मैं अपनी दवाइयाँ भी लेके आई हूँ क्योंकि एक हफ़्ता हो चुका था दवाइयाँ खाते खाते ख़त्म हो रही थी। ब्रेड लेके आई हूँ क्योंकि आज सुबह जब मैंने sandwich बनाए तो ब्रेड सारे ही ख़त्म हो गए थे और जो डॉगी आएगा उसको ब्रेड ज़रूर चाहिए होते हैं भैया। अब मैं आई हूँ ऊपर, ये जो बेड मुझे समेटना था ना आज, इसके अंदर के कपड़े ये मुझे आज समेटने हैं। पानी की बोतल मैं साथ में लेके आई हूँ, वही जो वानी अपने स्कूल में लेके गई थी, क्योंकि एक डेढ़ घंटा मुझे इसमें लगा था और बिना पानी के बिल्कुल काम नहीं चलता। बच्चे अभी नीचे ही हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ये गद्दे वगैरह हटाए हैं, चादर भी मैंने हटा दी है क्योंकि वो धुलनी है, दूसरी बिछाऊंगी। और ये देखिए बेड बॉक्स का हाल, <laughs> ये मेरे बेटे ने किया था जब ये बेड हमने अरेंज करना था ना, तब बस उसने जो भी सामान था उठा के बेड के अंदर डाल दिया था, बाकी अरेंज इसको मुझे करना है। और ये वाला जो मैकेनिज़्म है ना, जिस तरह से बेड को अभी मैंने रोका हुआ है, ये हमारे पहले पुराने वाले बेड में नहीं था, ये अभी नए वाले बेड में ही है, तो बड़ा फ़ायदा है इसका। तो ये देखिए दोनों तरफ का व्यू मैं दिखा रही हूँ, बस इसी तरह से उल्टे सीधे किसी भी तरह से कपड़े रखे हुए हैं, लेकिन खैर जैसा उससे हुआ था उसने कर दिया था। अब बारी है मेरी इन सब चीज़ों को समेटने की। इसके लिए भी मैंने वही किया, सबसे पहले सारी चीज़ों को बाहर निकाला, मतलब सारे कपड़े बाहर निकाले, अच्छे से सफाई की। और नीचे ये कपड़े मैंने बिछा दिए हैं, जिनमें से कुछ मेरे पुराने दुपट्टे हैं, कुछ पुरानी साड़ियां हैं जिनको मैं धो के रखती हूँ नीचे बिछाने के लिए भी, और ऊपर से फिर कपड़े जब मैं सामान रखूँगी ना उसके ऊपर ढकने के लिए भी। तो अभी ये सारा सामान जाएगा इसके अंदर, और जो बैग्स मैंने धो के रखे थे ना, मैं उसी में ये सारा सामान जचा के रखूँगी। है। और ये बैग्स काफ़ी पुराने पुराने हैं, कुछ मैंने कपड़े से सिलवाए हुए हैं, आप लोगों के साथ शेयर भी किया था मैंने। तो
ऐसा नहीं है कोई भी अगर आपके पास पुराना बैग है तो ठीक है, भले ही वो आपको ट्रैवल में काम ना आए, लेकिन कम से कम आप उसको बेड बॉक्स में ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर तो काम ले ही सकते हो ना, क्योंकि बेड बॉक्स में आपको सिर्फ कपड़े अरेंज करके रखने हैं, उसमें आपको किसी को दिखाने नहीं है कि कितनी अच्छी तरह से आपने महंगे वाले बैग खरीदे हुए हैं। तो देखिए सारे कपड़े हमारे अरेंज हो गए हैं अच्छे से, और ऊपर से भी मैंने जो दुपट्टे ढके हैं ना, ये भी मेरे पुराने दुपट्टे ही हैं। इसी तरह से दूसरी तरफ का बेड भी मैंने अरेंज कर दिया है। और यहाँ पर भी देखिए मेरी बेटी के जो पुराने स्कूल बैग हैं उनको मैं फेंकती नहीं हूँ कभी भी। नया स्कूल बैग उसका आ गया, लेकिन जो पुराने स्कूल बैग हैं उनको भी मैं इस तरह से बेड बॉक्स में कपड़े रखने में इस्तेमाल करती हूँ। छोटे-छोटे बहुत सारे कपड़े होते हैं तो इस तरह से मैं उनको इस्तेमाल कर लेती हूँ। जैसे मैंने कहा कि ज़रूरी नहीं है कि आप हर चीज़ नई ही खरीदो, अपने घर में नज़र दौड़ाइए थोड़ी सी, आपको मतलब ऑर्गेनाइजेशन के लिए चीज़ें अपने घर में ही मिल जाएंगी। काफ़ी पुराने पुराने बैग्स आप यहाँ पे देख रहे हो, मेरे बच्चों के ही हैं ये, और इनको मैं हमेशा बेड बॉक्स में ऑर्गेनाइजेशन में इस्तेमाल करती हूँ। और यहाँ पे ये जो बैग मैं नीचे से लेके आई थी ना, बैग नहीं एक्चुअली, जो मैंने मंगाए थे ऑनलाइन काफ़ी पहले फट गए थे, इसमें मैंने रखी हैं अपने बेटे की ये शर्ट्स, जो ट्वेल्थ में जब वो पास आउट हुआ था ना, तो इस तरह से करते हैं ना फ्रेंड्स आपस में लिखते हैं एक दूसरे की टी शर्ट्स पर, शर्ट्स पर, तो ये उसकी वही निशानियां हैं, मैंने बड़े संभाल के रखी हुई हैं। तो बस यहीं पर इस वीडियो का एंड करना चाहूँगी। कैसी लगी आप लोगों को ये वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा। अगर वीडियो किसी भी पॉइंट पर पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching. मेरी वीडियोस को अपना टाइम देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। चलती हूँ, दोबारा मिलूंगी, तब तक अपना ढेर सारा ध्यान रखिएगा आप लोग।